तो वेलकम गाइस। तो गाइस यार free fire के कुछ ऐसे ऐप जिसको यूज करने के बाद आपका Headshot लगते हैं, और मैं बताना चाहता हूं कि इन ऐप को यूज करने के बाद आपका कभी भी आईडी बैन नहीं होगा, क्योंकि गाइस ये सारे ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर में मिल जाता है और गूगल प्ले स्टोर में जितने भी ऐप रहते हैं वो हंड्रेड परसेंट सिक्योर और सेफ रहते हैं। मैं बताना चाहता हूँ गाइस, अगर आपके पास एक जीबी, दो जीबी या तीन जीबी, छह जीबी तक का रैम का डिवाइस है तो आप इतना अच्छा से Headshot मार सकते हो, मतलब कि गाइस आपका Headshot में काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। देखो गाइस आपका Sensitivity setting बहुत ज्यादा मायने रखता है आपका Headshot मारने में। उसी तरह से इन ऐप को यूज करने के बाद आपका सेंसिटिविटी को इतना ज्यादा फास्ट कर सकते हो, मतलब कि टेन गुना तक फास्ट कर सकते हो। इसलिए गाइस आपका Headshot में इतना ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा मानो कि आप हैकर हो। देखो गाइस सबसे ज्यादा Headshot पीसी प्लेयर का ही लगता है, ये तो आप लोग को जरूर से पता होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मोबाइल से ज्यादा सेंसिटिविटी होता है पीसी में, और वही सेम चीज अगर आपका मोबाइल में सेंसिटिविटी बढ़ जाएगा तो आपका Headshot में काफी ज्यादा इंक्रीज होगा। इसलिए गाइस मैं कुछ ऐप बता रहा हूँ, इन ऐप को यूज करने के बाद अपने Sensitivity setting को अपने जरूरत के मुताबिक बढ़ा या घटा सकते हो। तो ओके गाइस, फर्स्ट ऐप का नाम है टेन गुना फायर जीएफएक्स Sensitivity टूल। तो गाइस जिस तरह से इस ऐप का नाम है उसी तरह से इसका काम भी है। देखो गाइस इस ऐप को मैंने यूज करके देखा है, इस ऐप से आपको बहुत ज्यादा तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन आपका काफी ज्यादा इंक्रीज कर देगा Headshot में। इस ऐप में आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलता है, headshot tool, GFX tool, auto gloo wall trick भी आपको इसमें मिल जाता है। साथ ही गाइस यूट्यूबर्स हो तो यूट्यूब वीडियो के लिए आपको ट्रिक भी यहाँ से आप ले सकते हो। तो ओके गाइस अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट ऐप के बारे में। इस ऐप का नाम है सेंसिटिविटी टूल ऐप है। देखो गाइस इस ऐप को यूज करने के बाद आपका Sensitivity setting में काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। इस ऐप में आपको दो तरह का सेंसिटिविटी मिलेगा, मोबाइल के लिए अलग और पीसी के लिए अलग, और सभी फोन के लिए आपको सेंसिटिविटी देखने को मिलेगा अलग अलग मॉडल का। साथ ही पीसी का डीपीआई को भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। और मैं बताना चाहता हूँ कि ये सभी ऐप आप बिंदास यूज करो, कोई हैक नहीं है ये, इससे आपका कोई भी आईडी वगैरह में दिक्कत होने वाला नहीं है। हाँ लेकिन आप अगर टूर्नामेंट प्लेयर हो तो आप, आपको कुछ दिक्कत हो सकती है, बाकी लोग बिंदास यूज करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो I hope कि गाइस आपको सारा कुछ समझ में आ गया है। मैं मिलता हूँ ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।